Welcome back to Vikas lifestyle. आज हम खड़े हैं जर्मन सेडान के सामने, जिसका नाम है Volkswagen Ameo. 2016 में लॉन्च हुई थी और अभी आप इसका फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट देख रहे हैं। Petrol, डीजल और Automatic ट्रांसमिशन में आती थी। एक्स शोरूम था फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ और टॉप मॉडल की कीमत है ten lakh rupees. Automatic transmission सिर्फ डीजल में आता था और ये टॉप मॉडल हाई लाइन प्लस आप देख रहे हैं। आइए बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल की। यहाँ पे मिलेंगे आपको फॉग लैंप्स क्रोम फिनिश के साथ में। यहाँ मिलेगा आपको फ्रंट ग्रिल, काफ़ी अट्रैक्टिव फ्रंट डिज़ाइन है। और ये है ब्लैक फिनिश में halogen dual beam headlamps. नीचे आपको टर्न इंडिकेटर दिया गया है। लैटिन वर्ड एमओ से लिया गया है Ameo का नाम, जिसका मतलब होता है आई लव। और यहाँ मिलेगा Volkswagen का लोगो, फ्रंट बोनेट पे डिज़ाइन। यहाँ मिलेंगे आपको rain sensing wipers. Glossy black finish में रूफ को कस्टमाइज कराया गया है। यहाँ मिलेगा आपको roof antenna, electrically adjustable electric folding outside mirrors है, टर्न इंडिकेटर के साथ। आइए बात करते हैं डायमेंशन की। फोर मीटर लेंथ है, 1.4 मीटर हाइट है और 1200 केजी कर्व वेट है Ameo का। और ये है 16 इंच के अलॉय व्हील्स, 15 इंच के अलॉयस का भी ऑप्शन है। स्टील व्हील्स में 15 और 14 इंच के व्हील्स के ऑप्शन है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। अलॉयस के बीच में Volkswagen का लोगो मिलेगा। सिर्फ इंडियन मार्केट के लिए और इंडिया में ही बनाई गई है Ameo, इसीलिए ये एक इंडियन कार है। महाराष्ट्र के चाकन शहर में असेंबली होती है Ameo की। अभी आप इसका वाइट कलर देख रहे हैं, ब्राउन, सिल्वर, ग्रे, ब्लू का भी ऑप्शन है। गैल्वेनाइज्ड स्टील बॉडी है। आगे स्टेबलाइजर बार के साथ मैकफर्सन स्ट्रट, पीछे सेमी इंडिपेंडेंट सस्पेंशन मिलेंगे। यहाँ मिलेंगे आपको reflector, rear parking sensor, exhaust tail pipe. काफ़ी अट्रैक्टिव रियर प्रोफाइल है। यहाँ मिलेगा आपको रियर टेल लैंप। यहाँ मिलेगा आपको Volkswagen का लोगो, Ameo की बैजिंग, क्रोम फिनिश के साथ Volkswagen का logo, rear camera, high mount stop lamp, rear defogger with timer और यहाँ मिलेगा रूफ एंटीना। सेफ्टी के अंदर दो airbag, ABS, remote control centre door locking, reverse parking sensor और camera, speed sensing auto door locks, electronic engine immobiliser और three point ELR seat belts मिलेंगी। Automatic ट्रांसमिशन में हिल होल्ड कंट्रोल और electronic stabilisation programme safety features मिलेंगे। दो साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी मिलेगी Ameo में, तीन साल की पेंट वारंटी, छः साल की एंटी परफोरेशन वारंटी Volkswagen देता है Ameo में। Volkswagen कहती है Ameo को साल में एक बार या फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर पे सर्विस करानी होगी। हीट इंसुलेटिंग विंडशील्ड है। पोलो का सेडान वर्जन कह सकते हैं Ameo को।
फिलहाल अभी ये मॉडल डिसकंटिन्यू हो गया है। ये एक नॉचबैक सेडान है जो पोलो एम के फाइव पे बेस्ड है। 2470 व्हील बेस है Ameo का। इंडियन मार्केट में Ameo को 1.2 litre 3 cylinder naturally aspirated petrol engine और 1.5 litre 4 cylinder turbocharge diesel engine में उतारा गया था। की फॉब में आपको लॉक अनलॉक और बूट ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा। अनलॉक बटन को लॉन्ग प्रेस करने पे चारों मिरर्स डाउन हो जाएंगे। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। यहाँ आपको मिलेगी 330 लीटर की बूट स्पेस। यहाँ मिलेगा आपको बूट मैट, ऊपर बूट लैम्प का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ मिलेगा आपको स्पेयर व्हील्स और टूल किट। आइए बूट क्लोज करते हैं। काफ़ी स्पेस मिलेगा आपको बूट में। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। 4 स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा Ameo में। यहाँ मिलेगा speaker, bottle holder, power window के कंट्रोल्स और ऐसे दिखती है सीट्स। बकेट सीट्स कवर लगे हुए हैं। 3 point A L R seat belts हैं। यहाँ मिलेंगे आपको 2 एडजस्टेबल हेडरेस्ट। सीट्स के पीछे पॉकेट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ मिलेगा आपको rear AC vents, glass holder, 12 volt के चार्जिंग का पोर्ट और यहाँ मिलेगा हैंडल बार, हुक दिया गया है। और ऐसे दिखता है Ameo का डैशबोर्ड। सनरूफ का ऑप्शन नहीं आता है Ameo में। स्क्रैच रेजिस्टेंस डैशबोर्ड है, डुअल टोन इंटीरियर मिलेगा। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको speaker, bottle holder, power window के controls, child lock, lock unlock करने का बटन, ORVM के कंट्रोल्स और ऐसे दिखती हैं आगे की seats. 8 way manually adjustable driver seats है। हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स मिलेंगी आपको। यहाँ मिलेगा आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट और ये है flat bottom 3 spoke steering wheel, tilt और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट के साथ। यहाँ मिलेगा आपको पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, लाइट के कंट्रोल्स, एसी वेंट्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी स्पेस, फुल फोल्डेबल आर्मरेस्ट है। यहाँ मिलेगा आपको मैनुअल हैंड ब्रेक, थोड़ा स्पेस और ये है 5 speed manual transmission, 7 speed DSG, automatic transmission का भी ऑप्शन है। यहाँ मिलेगा 12 वोल्ट का पोर्ट, 2 ग्लास होल्डर और ये है Climatronic automatic AC, dust filter के साथ, डिजिटल डिस्प्ले भी है। और ये है touch screen infotainment system, support करेगा radio, Bluetooth, SMS read out, mirror link, voice command, Android Auto, Apple CarPlay, app connect, USB, aux, radio, media, phone, app और सेटअप का बटन मिलेगा आपको। यहाँ मिलेंगे 2 एसी वेंट्स, हज़ार लाइट और यहाँ मिलेगा शानदार स्क्रैच रेजिस्टेंस डैशबोर्ड।
डुअल टोन इंटीरियर है और यहाँ मिलेगा कूल्ड ग्लव बॉक्स लाइट के साथ। ग्लव बॉक्स में काफ़ी स्पेस है और यहाँ मिलेगा passenger side vanity mirror, reading lights, day and night rear view mirror, driver side sun visor और ये है speed sensing electronic power steering. और यहाँ मिलेगा वॉल्यूम के कंट्रोल्स, Volkswagen का लोगो, यहाँ मिलेगा वॉइस कंट्रोल और यह है instrument cluster multi information display के साथ में, जो दिखाएगा tachometer, speedometer, odometer, trip meter. और यहाँ मिलेगा adjustable steering, tilt and telescopic steering wheel का ऑप्शन मिलेगा आपको। शानदार डैशबोर्ड की फिनिश है। आइए बोनेट खोल के देखते हैं। यहाँ आपको मिलता है inline three cylinder 1200 CC MPI petrol engine, 75 PS power है, 110 Nm टॉर्क है और 17 का एवरेज मिलेगा। 45 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। पेट्रोल में एक और थ्री सिलेंडर 1000 सीसी MPI engine आएगा। इसकी होगी 76 PS power, 95 Nm torque और उसका एवरेज मिलेगा आपको 19 का। डीजल में inline four cylinder 1500 CC turbocharge common rail direct injection engine आएगा। उसकी होगी 110 PS power, 250 Nm का टॉर्क मिलेगा और वो देगा 21 का एवरेज। Volkswagen Ameo फिलहाल डिसकंटिन्यू हो गई है। इंडियन मार्केट में Volkswagen के फिलहाल तीन मॉडल्स आ रहे हैं। Volkswagen Virtus सेडान जिसकी ऑन रोड प्राइस है thirteen lakh twenty nine thousand rupees, Tiguan जिसकी ऑन रोड प्राइस है thirteen lakh forty five thousand rupees, Tiguan जिसकी ऑन रोड प्राइस है forty lakh sixty nine thousand rupees. दो हज़ार तेईस में टाइगून का न्यू मॉडल लॉन्च हो रहा है और इसके अलावा I D four जो कि फिफ्टी से सिक्सटी लाख रुपीज़ की प्राइस रेंज में है, ये भी लॉन्च हो रही है।
आपको Volkswagen Ameo कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।
ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो करें।